नमस्कार बन इंडिया हिंदी में आपका स्वागत है मैं हूँ शिवराज सिंग इंदनों तेलंगाना के हैदराबाद का नगर निगम चुनाव जहां मेडिया की शुर्खिया बना हुआ है वहीं लोगों की भी दिल्चस्पी इसको लेकर बढ़ गई है इसकी बड़ी बज़े बीजेपी है दरसल बीजेपी ने इस चुनाव में पूरी ताकत जहौक दिये बीजेपी ने गुरवार को हैदराबाद नगर निगम चुनावों को लेकर अपना गोश्णा पत्र जारी किया है जिसमें फ्री विजली फ्री पानी से लेकर कई तरह के ल साथ बाहड़ी किया जाएगा और वैक्सेन वन्गाणा बीजेपी ने अपने इसमें को हैदराबाद सी यॉजना के देदें घ़र जाए जाएगा जाएक स्कूली बच्चों को टैप फ्री मिलेंगे सरकारी स्कूल में वाई फाई लगाया जाएगा 17 सितंबर को तेलंगाना मुक्ती दिवस के रूम में मनाया जाएगा इतना ही नहीं है सुद्धी नोवेसी को उसके गड़ में ही मात देने के लिए बीजेपी ने इस्टार प्रचारों की फोज उतार दी है हैदराबार नगर निगम इस्तर के चुनाम में ग्रह मंत्री अमिश्या से लेकर बीजेपी के राष्टी अधिक जेपी नडड़ा यूपी सीम योगी आदितना चुना प्रचार करते दिख सकते हैं कहा तो यह भी जा रहा है कि पीएम मोदी भी प्रचार करते हैं नजर आ सकते हैं हलाक इसको लेकर अभी केवल कयासी लगाए जा रहे है दरसल बीजेपी असुदिन ओवेसी को उसके घर में ही रोकना चाती है ओवेसी की पार्टी AIMIM के लिए हैदराबाद हमेशा से एक कबच की तरह रहा है 1927 में जब इस पार्टी का गटन हुआ था तब ये केवल तेलंगाना तक ही सी मित थी 1984 के बाए लगाता रह इस पार्टी की जोली में हैदराबाद की लोकसवा सीट जाती रही है बरस दरजा चॉदय में हुए लोकसवा विदानसवा चुणाब में भी पार्टी ने साथ सीटें जीती थी इसके अलावा इसी दोरान पहली बारे पार्टी राज के बाहर माराष्ट में बिदानसवा की दो सीटें जीतने में कामयाब रही थी हाली में हुए बेहार बिदानसवा चुनाब में भी पार्टी ने पांस सीटें हासल की है अब उसकी निगाफ फश्चिम बंगाल की बिदानसवा चुनाप पर लगी हुई है जहां बीजेपी ने पूरी तागा जोंक रखी है इस ख़बर में फिलाल इतना ही तमाम अपडेट के लिए बने रही बन इंडिया हिंदी के साथ